नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका HDFCBank के वीकेंड एनालिसिस की वीडियो में। सबको होली मुबारक भाई, आ, सबके, आपके, आपके परिवार को, सबको, ठीक है। और होली पे कुछ ऑफर भी है जो कि टेलीग्राम पे आपको यहाँ दिख जाएंगे, ठीक है। यहाँ से आप उनको देख सकते हैं, जुड़, जुड़ सकते हैं। बढ़िया ऑफर है, पचास पचास परसेंट के आसपास यहाँ पे डाला हुआ है मैंने, ठीक है। मंडे नाइट तक ये वैलिड है, उसके बाद Tuesday को जब मार्केट ओपन होगा उस दिन हम अपना बैक टू सेम प्राइसेस पे आ जाएंगे। तो HDFCBank को एनालाइज करते हैं दोस्तों। तीन दिन की ट्रेडिंग है आपकी, थ्री डेज़ की ट्रेडिंग है नेक्स्ट वीक के अंदर, twenty six, twenty seven, twenty eight of March. उसके बाद गुड फ्राइडे की छुट्टी है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च की फ्राइडे के दिन, वो मेरे ख्याल में दो दिन सैटरडे संडे। तो ये जो ट्वेंटी एट्थ मार्च होने वाला है, इस दिन हमारी मंथली क्लोजिंग आ जाएगी, ठीक है। और एक्सपायरी भी आपकी निफ्टी बैंकनिफ्टी की इसी ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च को है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीक है और मुझे लगता है मार्केट में जो स्पॉट प्राइस है अभी वहाँ से स्टॉक हिलेंगे ज़रूर, ठीक है। और HDFCBank उसमें अपना मेन क्या कहते हैं कंट्रीब्यूशन रखता है। तो आइए इसको एनालाइज करते हैं, उससे पहले एक बार देख लेते हैं दोस्तों Disclaimer को। एजुकेशन के पर्पज़ से ये वीडियो है और इसको लिखना पढ़ना समझना बहुत ही ज़रूरी है, मैंडेटरी है। अब आ जाइए दोबारा से चार्ट। अब थोड़ा सा दोस्तों गौर फरमाओ, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इतने पीस पे ये, ठीक है, यहाँ पे आपको हाई दिखेगा चौदह सौ सिक्सटी फाइव के आसपास और लो दिखेगा आपको फोर्टीन ट्वेंटी के आसपास, ये, ठीक है, जिस दिन ये ब्रेकडाउन भी आया था। तो लगभग लगभग आप कह लीजिए दो परसेंट के अंदर पिछले आठ दिन में है, one two three four five six seven eight, ठीक है। म्यूटेड टाइप का परफॉर्मेंस रहा है HDFCBank का मार्केट के अंदर, कोई डायरेक्शन नहीं है और हिलेगा भैया, सबसे ज़्यादा वेटेज है आज की डेट में HDFCBank का, हिलेगा पैसा देगा, ठीक है। अब इसमें जो पैटर्न बन रहा है आप उसमें दो तीन चीज़ें देख सकते हैं। देखिए एक पैरेलल चैनल का भी पैटर्न है इसमें, जिसको भी यहाँ पे आप ऐसे ड्रॉ करेंगे तो इतने पीस को आप ले सकते हैं, ठीक है। तो अब थोड़ा सा गौर फरमाएं, इधर नीचे की तरफ जब आप देखेंगे, यहाँ पे जब जब ये आता है इसमें बाइंग आ जाती है, ठीक है, इसमें क्या है, बाइंग आ जाती है। और ये अगर ये इस डायरेक्शन पे जाता है तो एक हाई आपको और लगाता हुआ दिखेगा इतने फॉर्मेशन में, मतलब नया हाई की बात नहीं कर रहा मैं फिलहाल। जैसे देखिए यहाँ पे इसने कितना गया था, फोर्टीन सिक्सटी फाइव गया था, अब ये यहाँ पे आया तो लगभग ये फोर्टीन सेवेंटी के आसपास आया, तो ऊपर जाएगा तो एक शायद इस बार ये चौदह सौ अस्सी के आसपास जाता हुआ दिखे, आज की डेट में कितना है, 1442। तो अगर आपको ये पोजीशन लेनी है, राइड करनी है, इस प्रकार से मार्केट को देखना है, तो छोटे टाइम फ्रेम पे इधर एक, हाँ ये रहा, ठीक है, छोटे टाइम फ्रेम पे ये एक ट्रेंड लाइन है जिसको ये रिजेक्ट, रिजेक्शन ले रहा है, जिससे रिजेक्ट करते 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 नीचे की तरफ आ गया। अब या तो ये इसको तोड़ देगा, ठीक है, या ये इसके ऊपर चला जाएगा। ये दो चीज़ें हो सकती हैं, इससे ज़्यादा मार्केट में इस इन दो डायरेक्शन के अलावा इसमें कुछ नहीं हो सकता HDFCBank में, ठीक है। अब सबसे पहला हम क्या देखते हैं, देखिए इसने इसकी रिस्पेक्ट करी, नीचे आया, फिर अंदर घुस गया, तो चांसेस क्या हैं कि ये इसको ब्रेक कर सकता है और एक हम दोबारा से ऊपर की तरफ जा सकते हैं, और ये भी हो सकता है कि भैया नीचे की तरफ चला जाए, दोनों चीज़ें, ठीक है। मुझे प्रोबेबिलिटी इसकी ज़्यादा लगती है तो मैं पहले इसको डिस्कस कर लेता हूँ। अगर ये इसके ऊपर निकलता है, ठीक है, तो आपने क्या ध्यान रखना है कि यहीं से बाय नहीं कर लेना है, ये एक प्रीवियस हाई को तोड़े, ठीक है, मतलब इस, इस लेवल के ये ऊपर निकले, नहीं तो ऐसी विक ही दिखेगी आपको, वापस अंदर घुस जाएगा गड्ढे के अंदर, ठीक है। तो ये लेवल क्या निकल के आता है, 1452। इस लेवल के ऊपर नोट कर लीजिए, लिख लीजिए कॉपी किताब लेके, या दिमाग में अगर बिठा सकते हैं बिठा लीजिए। तेजी करने का जो लेवल है, कुल मिला के अगर मैं समराइज करूं अब तक की जो मैंने बातें करी हैं, सी साइड का अगर ट्रेड बनेगा HDFCBank में, वो अबव 1452 बनेगा। छोड़ दीजिए पैटर्न को, छोड़ दीजिए स्ट्रक्चर को, छोड़ दीजिए सब कुछ को, कुछ इस नंबर को नोट कर लीजिए। यहाँ से आप ऐसा ले लीजिएगा 1440 का मात्र 12 पॉइंट नीचे इस लेवल के ऊपर बाय ट्रिगर हो जाएगा। पहला टारगेट तो निकल के आता है आपका 1465, दूसरा टारगेट निकल के आता है आपका 1472। और यहाँ पे क्या देखना है आपको, ठीक है, ये देखिए ये जाके इधर टच करेगा, ठीक है, आपको इस लेवल के आसपास निकल जाना है, ये 1472 ही आता है, ठीक है, 1472 1472 के आसपास, इतना ही, इससे ज़्यादा की गुंजाइश मत रखिए। अब अगर क्या देखना है आपको, क्या ये हाई काट रहा है, है ना, अगर ये 1480 के ऊपर निकल गया तो, तो भाई एक तरीके का ब्रेकआउट है इस पूरे स्ट्रक्चर का।
इस पूरे स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट है, फिर ऊपर के टारगेट खुल जाएंगे। अगर इसने ये लेवल क्रॉस कर लिया तो 1472 तक तो दिख रहा है, अगर एक बार 1452 को क्रॉस करता है, ये नंबर अगर क्रॉस हो जाए, दोबारा से पोजीशन को राइड कर लीजिए, एसएल अब आपका ये हो जाएगा। इसको क्रॉस होने के बाद मैं कोई 5 मिनट की कैंडल, कोई 15 मिनट की कैंडल, उसके ऊपर सस्टेन होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, फलाना ढिमकाना, कुछ नहीं बोल रहा हूँ। नंबर ट्रिगर होने पे ही गेम है ये, ठीक है। नंबर ट्रिगर होने पे ही 1452 ट्रिगर, 1440 is the SL. 1470 65 से लेके 1472 के बीच में एक बार को एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि 1475 पे ये अटकेगा, पता है मुझे। अगर 1480 इसने क्रॉस कर लिया तो ये नंबर को डालना है आपको एसएल, दोबारा से पोजीशन को राइट कर दीजिए, 1500, 1520 के टारगेट, ठीक है। इतना है अगर सिनेरियो नंबर 1 होता है, ये इसको ऐसे निकलता है, मतलब कि 1452 क्रॉस होता है। तो अब तक की ये जो वीडियो हमने डिस्कस करी है, सिनेरियो नंबर 1 डिस्कस किया है, या कह लीजिए पार्ट 1 कंप्लीट हो गया। अब आती है बात दूसरी की, नहीं भैया इसे तेजी नहीं करनी, इसे मंदी करनी। तो ये जो लो बना है ना दोस्तों, इसके टूटने का इंतज़ार कीजिए, इस चैनल के टूटने का इंतज़ार मत कीजिए, ठीक है। ये लो टूटे तो पिछले जो वीक का लो है वो नोट करो, वो नंबर नोट कर लो आप। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। हाँ, इसका लो है 1424.65, ये, ये जो लो है ना, ये नंबर है 1424.65। आप थोड़ा सा और नीचे चले जाइए, इससे पिछले वीक का लो क्या है वो एक बार चेक करते हैं, वो है 1423, ठीक है। पिछले दो वीक के लो, ये लास्ट वीक का लो है, ठीक है, 1423.60 ऐसे कुछ है, ये उससे प्रीवियस वीक का लो है, प्रीवियस टू लास्ट वीक का लो। आप नंबर नोट करिए 4, ये, ये अगर ब्रेकडाउन होता है, इसके नीचे अगर मान लो चला जाता है, तो आपको क्या करना है, 1432 का एसएल रखना है और शॉर्ट कर देना है। फिर आपको इस पीस की करेक्शन देखने को मिलेगी ऐसे, ठीक है। और अगर क्लोजिंग 1400 के नीचे आती है तो पुट को कैरी भी करके जाइएगा, कैरी फॉरवर्ड करिएगा अपनी पुट को, ठीक है। वहाँ कॉल में मैं आपको बताना भूल गया, अगर 1480 के ऊपर क्लोजिंग आती है कोई भी डेली क्लोजिंग, तो कॉल को कैरी फॉरवर्ड करिए।
मतलब आप उसे आगे के लिए लेके जा सकते हैं। तो ये है दोस्तों एनालिसिस। यहाँ से नीचे की तरफ जाएगा तो फिर भैया 1385, 1360 इन दो लेवल के लिए नीचे जाएगा ये, इनको नोट कर लीजिएगा। तो दो नंबर का आपको ध्यान रखना है। 1420 बियर्स एक्टिव हो जाएंगे, 1452 बुल्स एक्टिव हो जाएंगे, बट कॉशियस नोट के साथ बुल्स ट्रेल करते रहिएगा भैया। 1465, 1472 बहुत ही एक तरीके से सप्लाई जोन का काम किया है, बार बार यहाँ से गिरावट आती है, ये देख सकते हैं, ठीक है। ये, ये पीस, ये वही जोन है 1465, 1472, ठीक है। बार बार गिरावट आती है, तो इधर जाएगा तो एक बार को निकलना जरूर है। हाँ, 1480 के ऊपर ग्रीन कैंडल से निकल जाए और क्लोज कर दे तो फिर ब्रेकआउट आ जाएगा, ठीक है। ग्रीन कैंडल के साथ क्लोजिंग आनी जरूरी है, ब्रेकआउट आ जाएगा फिर। चलिए, thank you very much. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.